सात दिन इकतालीस विधानसभा और इस तरीके से अपने आभार यात्रा का पहला चरण समाप्त किया तेजस्वी यादव ने। और इसके दौरान उन्होंने कुछ ऐसी योजनाएँ बनाई जिसकी वजह से वो नीतीश कुमार का तख्ता पलट करके रख देंगे। किस तरीके से नीतीश कुमार का तख्त पलट करेंगे और किस तरीके से अपनी सरकार लाएँगे तेजस्वी यादव, इसका पूरा प्लान उन्होंने इन सात दिनों में समझा दिया है और वही मैं आपको पूरा का पूरा बताने वाला हूँ। लेकिन उससे पहले मेरा परिचय जान लीजिए। मेरा नाम है रजत और आप Janta Junction देख रहे हैं। तेजस्वी यादव ने 10 सितंबर से इस यात्रा की शुरुआत की और आभार यात्रा की शुरुआत उन्होंने उस जगह से की जहाँ से उनके लोकसभा में कैंडिडेट हार चुके थे और लगातार उसी लोकसभा का, उसी जगहों का उन्होंने भ्रमण भी किया और इस भ्रमण करने के दौरान उन्होंने ये बात बता दिया कि किस तर्ज पे वो चुनाव लड़ने वाले हैं और किस तरीके से नीतीश कुमार को सत्ता से बाहर का रास्ता दिखाने वाले हैं। सबसे पहले जान लीजिए कि उन्होंने इस दौरान जो है समस्तीपुर से अपनी यात्रा शुरू की, उसके बाद उजियारपुर, फिर दरभंगा, फिर मधुबनी, मुजफ्फरपुर और फिर वैशाली, और इस तरीके से उन्होंने यात्रा का शुरुआत किया और एक-एक करके इन सभी लोकसभा क्षेत्रों में और इन जगहों पे गए और इसके दौरान इन्होंने 41 विधानसभा क्षेत्रों के कार्यकर्ताओं से मिलकर बातचीत की और उसी दौरान मीडिया से और कभी लोगों के बीच में जाके कुछ ऐसे मुद्दे को उठाया जिसके ऊपर नीतीश कुमार घिर जाएँगे। पहला मुद्दा उठाया उन्होंने शराबबंदी का कि भाई शराबबंदी जो है वो बिहार में बेअसर है और नीतीश कुमार की पुलिस जो है इसके ऊपर काफी उदासीन रवैया दिखाती है। शराबबंदी के बारे में आपको बता दूँ कि ये इतना ज्वलंत मामला है जिसकी वजह से बिहार सरकार हमेशा इस मुद्दे के ऊपर घुटने टेकती हुई नजर आती है, क्योंकि शराबबंदी का जमीनी सतह पे कुछ ज्यादा एक तरीके से भाव नहीं देखने को मिलता है। जिस प्रयोजन से नीतीश कुमार ने शराबबंदी शुरू की थी वो बिल्कुल देखने को नहीं मिलता धरातल पे। दूसरा मुद्दा उन्होंने उठा दिया कि स्मार्ट मीटर से लोग परेशान हैं और ये बात बिल्कुल सच भी है। उन्होंने बड़े करीब से इस चीज को देखा, इसको परखा और इन 41 विधानसभाओं में घूम घूम के अपने कार्यकर्ताओं से बातचीत की और इस दौरान उनको समझाया, बताया कि अगर मेरी सरकार आती है तो 200 यूनिट बिजली तो मैं आपको फ्री दे दूँगा। और रही बात स्मार्ट मीटर की, तो स्मार्ट मीटर की वजह से लोग परेशान हो रहे हैं। बिहार सरकार को भी इस स्मार्ट मीटर वाले मुद्दे पे एक बार फिर से घेर दिया। मतलब नीतीश कुमार यहाँ पे एक बार फिर से फंसते हुए नजर आए। उसके बाद मिथिलांचल का दौरा कर रहे थे, मिथिलांचल की बात कर रहे थे और कह रहे थे मिथिलांचल में विकास का काम एक भी नहीं हुआ है, जबकि सालों से यहाँ पे बीजेपी और एनडीए का कब्जा रहा है, लोग यहाँ पे रहे हैं, लेकिन उसके बाद भी मिथिलांचल में वो विकास देखने को नहीं मिलता। और अगर मेरी सरकार आई तो मैं मिथिलांचल के लिए कुछ बेहतर सोच रहा हूं और मिथिलांचल के लिए काम करूंगा। अब समझ जाइए कि तेजस्वी यादव मिथिलांचल को बेहतर बनाने की बात कर रहे हैं, वो उस जगह को बेहतर बनाने की बात कर रहे हैं जहां पे ये माना जाता है कि एनडीए का दबदबा है। और ये वही सीटें हैं जहां पे लोकसभा चुनाव में चाहे तेजस्वी यादव ने कितनी भी मेहनत की हो लेकिन हार गए थे, लेकिन इस बार वो उन सीटों को साधने में लगे हैं कि विधानसभा चुनाव में चाहे कुछ भी हो जाए, इन सीटों पे अपनी पकड़ और अपने पार्टी को जितवाना है। और इसका वीरा उन्होंने उठा लिया है, इसके ऊपर उन्होंने काम करना जो है वो भी शुरू कर दिया है। एक और मुद्दा था जिसके ऊपर पुरजोर तरीके से नीतीश कुमार के ऊपर हावी नजर आए और इन इकतालीस विधानसभा के क्षेत्रों में घूम घूम के सभी कार्यकर्ताओं को, लोगों को और मीडिया को यह बात बताया कि नीतीश कुमार की सरकार में जंगल राज जो है वो एकदम से पूरा अपने चरम पे है। नीतीश कुमार की सरकार को राक्षस राज तक बता दिया कि यहाँ पे राक्षसों का और दानवों का राज है और इसकी वजह से नीतीश कुमार एक बार फिर से बैकफुट पे आ गए। अब ये मुद्दा जो है खूब प्रचलन में भी रहा, लोगों ने तो यहां तक भी कह दिया कि बिहार में क्या कुछ हो रहा है, किस तरीके से जो है वो अपराध बढ़ रहे हैं। अगर इसकी जानकारी आपको प्राप्त करनी हो तो तेजस्वी यादव का एक बार आप प्रोफाइल चेक कर लीजिए, एक बार उनके सोशल मीडिया के अकाउंट को देख लीजिए, आपको सब कुछ स्पष्ट हो जाएगा कि आखिरकार किस तरीके से बिहार में जंगल राज जो है वो पनप रहा है। इसके अलावा उन्होंने लैंड सर्वे के ऊपर भी अपने बयान को दिया और बताया कि लैंड सर्वे की वजह से बिहार की जनता किस तरीके से परेशान है। और ये वही लैंड सर्वे है जिसकी वजह से आम जनमानस धूप में लाइन लगा के खड़े हैं, परेशान हैं और इस बात के ऊपर विचार कर रहे हैं कि आखिरकार उनको इससे निजात कैसे मिलेगा। और पूरा प्लान उन्होंने समझा दिया, इस 41 विधानसभा में घूम घूम के इस बात की जानकारी दे दी और पहले चरण में जो उनका ये आभार यात्रा था वो संपूर्ण भी हो गया है और वो जिन मुद्दों को उठाए हैं उसी मुद्दों के साथ वो बाकी के विधानसभा में जाएंगे और वहां पे दौरा करेंगे। इसके अलावा उन्होंने आरजेडी के कार्यकर्ताओं को जिस तरीके से अपने पक्ष में किया है और जिस तरीके से ये बता दिया है कि आरजेडी की कार्यकर्ता जो है उन्हीं की वजह से आरजेडी है और उसका न्यू है, ये बात कहीं ना कहीं आरजेडी के कार्यकर्ताओं का मनोबल और बढ़ा देता है। महिलाओं को भी साधने की उन्होंने कोशिश कर दी जो नीतीश कुमार के कोर वोटर माने जाते हैं, लगातार महिलाओं से मिल रहे थे और उन्हें बता रहे थे कि वो उनके लिए किस तरीके से काम करेंगे। और यही बात है जिसकी वजह से नीतीश कुमार का तख्ता पलट होने वाला है। आगामी विधानसभा के चुनाव में नीतीश कुमार जो है वो हार सकते हैं, क्योंकि जिन जिन मुद्दा को तेजस्वी यादव ने पकड़ा हुआ है और जिन जिन मुद्दों को लेकर तेजस्वी यादव लोगों के बीच में जा रहे हैं, इसकी वजह से नीतीश कुमार जो है पच्चीस का चुनाव हार सकते हैं। बाकी इस खबर को लेकर, इस जानकारी को लेकर, इस बातचीत को लेकर आप क्या सोचते हैं, आपके जहन में क्या कुछ चल रहा है, कृपया कमेंट कीजिए और अपना विचार हम तक पहुंचा दीजिए। बाकी आप देख रहे हैं Janta Junction और मेरा नाम रजत है।